om shanti. आज 21 सितंबर 2023 साकार मीठे प्यारे बाबा के मीठे मीठे साकार मुरली के मुख्य पॉइंट्स हैं। बाबा ने कहा, तुम यहाँ आए हो ईश्वरीय विश्वविद्यालय में, जहाँ ईश्वर पढ़ाते हैं, मनुष्य से देवता बनाते हैं। बाबा कहते, लेकिन ये नॉलेज भी तुम बच्चों में नंबरवारी है। कोई अच्छी तरह समझता है, कोई पूरा नहीं समझता है तो भागंती हो जाता है। पश्यंती कथंती रूठ पड़ंती, रूठ करके भाग जाता है। पश्यंती देखता है रानी से ज्ञान की सारी बातों को, सुनता भी है, समझता भी है, कथंती दूसरों को जाके सुनाता भी है, लेकिन पूरा न समझने कारण माया के वश हो जाते हैं। फिर बाबा कहते अगर श्रीमत से रूठ कर अपनी मत पर चले तो रावण की मत हो जाएगी और फिर गिर पड़ेंगे। इसलिए कदम कदम पर तुम्हें श्रीमत लेनी है। बाबा कहते तुम जानते हो ये दुनिया हम छोड़ने वाले हैं, इसलिए तुम पुरानी दुनिया की सामग्री ट्रांसफ़र करते हो नई दुनिया के लिए। अर्थात जो भी हम बाबा के अर्थ अर्पण करते हैं, बाबा कहते तुम क्या अर्पण करते हो, तुम्हारे पास क्या है, पुरानी कीचड़ पट्टी है, तो तुम्हारी पुरानी कीचड़ पट्टी लेकर के मैं तुम्हें सब कुछ सोने का देता हूँ, और वो भी 21 जन्मों के लिए। तो बाबा कहते भक्ति में तो अर्पण करते हैं जो भी आज तक भक्ति में करते आए है ना, या जो भी अभी तक भक्त करते हैं उनको मिलता है एक जन्म का, और तुम्हारी प्रारब्ध है 21 जन्म की। साथ ही बाबा कहते तुम बच्चों को बहुत सच्चाई से बाप के साथ चलना चाहिए। बाप भी तुमको सब कुछ दे देते हैं ना, अपना सारा खाता, सारा स्वर्ग, पूरी बादशाही देते हैं, तो तुम बच्चों को भी अपना सारा पोता मेल बाबा के सामने स्पष्ट रखना चाहिए। बाबा बड़े सुंदर भाव में आके कहते कि बाबा ये ब्रह्मा बाबा मेरी बन्नी है, माना मेरी स्त्री है, इनके मुख से मैं तुम्हारे लिए कहता हूँ, हे आत्मा तुम मेरी हो, मैं तुम्हारा बाप हूँ, तुम मेरे बच्चे बने हो, और फिर तुमको सारी प्रारब्ध मिल जाती है। और बाबा ने कहा कि कई सोचते हैं कि हम मोक्ष में चले जाएं, मतलब हंड्रेड परसेंट हम शांति में रहें, तो बाबा कहते ये हो नहीं सकता।
जब तक आत्मा पार्ट में नहीं आई है तब तक वो रेस्ट में रह सकती है, लेकिन जब मैं शरीर में आ गई आत्मा तो पार्ट उसको प्ले करना ही है, उसको फिर रेस्ट उस तरह से नहीं मिलता है। ठीक है, आगे बाबा कहते हैं मीठे बच्चे, जब तक आत्मा पार्ट में है तब तक उसे हंड्रेड परसेंट रेस्ट मिल नहीं सकती। रेस्ट मिलती है निर्वाण धाम में, वहाँ कोई पार्ट नहीं, कोई रोल नहीं, क्योंकि वो रंगमंच नहीं है परम धाम। रंगमंच ये साकार दुनिया है। तो जब हम रंगमंच में नहीं होते हैं, ऊपर में होते हैं, तो वहाँ हंड्रेड परसेंट हम शांति में होते हैं। प्रश्न है, जो बच्चे चलते चलते पढ़ाई से थक जाते हैं उन्हें फिर कौन से संकल्प आते हैं जो विकल्प का रूप ले लेते हैं? है ना, संकल्प क्या आते हैं कईयों को चलते चलते वो विकल्प बन जाते हैं, है ना, फिर वो वैसे उसके वश हो जाते हैं। उत्तर है, फर्स्ट पॉइंट है, उन्हें बाप को छोड़ देने के अर्थात फरकती देने के संकल्प आते हैं। बाबा कहते ये संकल्प आना भी विकल्प है, ऐसा संकल्प करना भी पाप है। पढ़ाई ना पढ़ना माना ही थक जाना। ऐसे बच्चे अपना खाना खराब कर देते हैं। क्या बाबा ने कहा, ये संकल्प आना कि पढ़ाई में हम थक गए, क्या पढ़ना और, है ना, तो बाबा को छोड़ देना, ये संकल्प भी बाबा कहते पाप है। ऐसे संकल्प नहीं आने चाहिए। ऐसी आत्माएं खुद भी पीछे हटती हैं और उनको देख करके और भी अलबेले हो जाते हैं पुरुषार्थ के प्रति, श्रद्धा भावना भी उनकी कम हो जाती है। तो अपना भी खाना ऐसी आत्माएं खराब करती हैं औरों का खाना भी खराब करती हैं। दूसरा पॉइंट, अगर किसी बात के कारण कोई माता पिता से रूठ जाते हैं तो वो इक्कीस जन्मों की बादशाही गंवा देते हैं। देखो कितनी बड़ी बात है, देव मानवश अभी हम बाबा से रूठ गए, निमित्त आत्माओं से रूठ गए, किसी सेवा के कारण, किसी भी बात के कारण, तो फिर क्या होगा, घाटा कितना पड़ गया, इक्कीस जन्मों की बादशाही समाप्त। तो ऐसा नुकसान हमें अपना कभी नहीं करना है। ठीक है, गीत है, आज अंधेरे में है इंसान, ज्ञान का सूरज दिखला दे भगवान। तो आत्मा भगवान को पुकारती है कि हम अंधेरे में हैं, ज्ञान का सूरज दिखलाओ। तो बाबा अब सोझरे में ले जाने के लिए, प्रकाश में ले जाने के लिए हम बच्चों के पास आ गए हैं। धारणा के लिए सार फर्स्ट पॉइंट है, कंप्लीट दानी बनना है।
सच्चाई से सब बाप को अर्पण कर नई दुनिया के लिए ट्रांसफ़र कर देना है। ठीक है, सच्चाई से बाबा को सब बताना मेरे पास क्या क्या है, कितना धन है, कितनी संपत्ति है, चल अचल संपत्ति है, जो भी है। तो बाबा को बताने से यानी कि बाबा ले लेंगे उसको, लेकिन ईश्वरीय जो गाइडेंस मिलेगी उसमें हमारा भला ही समाया है। दूसरा पॉइंट है, जीते जी ट्रस्टी बनना है। कदम कदम पर बाप से श्रीमत लेनी है, कभी भी श्रीमत से रूठ मनमत पर नहीं चलना है। ठीक है, ट्रस्टी बन जाओ, मेरा कुछ नहीं बाबा, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा। और फिर बाबा से कदम कदम पे पूछो, बाबा मुझे क्या करना चाहिए, कैसे चलना चाहिए लाइफ में। तो बहुत निश्चिंत एक बेफिक्र बादशाही का अनुभव होगा। तो बाबा चाहते हैं कि मेरे बच्चे हल्के रहें और साफ रहें, बाबा के आगे सच्चे रहें। वरदान है कंबाइंड रूपधारी बन, सेवा में खुदाई जादू का अनुभव करने वाले, खुदाई खिदमतगार भव। क्या करना है हमें? कंबाइंड रूपधारी बनकर रहना है, तो हमें खुदाई जादू का अनुभव होगा। बाबा कहते स्वयं को सिर्फ सेवाधारी नहीं समझो, लेकिन ईश्वरीय सेवाधारी समझकर सेवा करो। सेवाधारी के साथ क्या जोड़ देना है? ईश्वरीय सेवाधारी। इस स्मृति से याद और सेवा स्वतः कंबाइंड हो जाएगी। जब खुदा को खिदमत से जुदा कर देते हैं तो अकेले होने कारण सफलता की मंजिल दूर दिखाई देती है। इसलिए सिर्फ खिदमतगार नहीं, लेकिन खुदाई खिदमतगार हूँ। क्या सोचना, मैं खुदाई खिदमतगार हूँ, तो खुदाई जादू भर जाएगा उस सेवा के अंदर और असंभव भी संभव हो जाएगा। ठीक है, आज के बाद सेवा कैसे करेंगे? कोई सेंटर पे सेवा मिलती है, कोई बाहर की सेवा मिलती है, क्या सोचना है? ईश्वरीय सेवा है, ईश्वर बाप ने मुझे दी है, उनकी ही याद में करना है, तो उसमें सफलता बहुत समा जाएगी, बेहद खुशी का अनुभव भी होगा। स्लोगन है, कर्मयोगी बनना है तो कमल आसनधारी बनो। कमल आसनधारी माना न्यारे प्यारे। कर्मयोगी बनना है तो क्या बनो? कमल आसनधारी। तो ये सोचो कि मैं कमल पुष्प पे बैठा योगी हूँ और कर्म कर रहा हूँ, तो निर्लिप्त होके कर्म होगा, लेप शेप से न्यारे रहेंगे और बाबा के प्यारे बन के रहेंगे। ठीक है, ओम शांति।